आगामी उन्नीस मई को कोलकाता में लोकसभा चुनाव के सातवें चरण के तहत मतदान होने हैं। चौदह मई को कोलकाता में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह की रैली के दौरान हुई हिंसा इस वक्त पूरे देश में चर्चाओं में है। समस्त राजनीतिकरण इस घटना को लेकर जारी है। देश में चल रहे इस चुनावी माहौल में जिस तरह प्रचार प्रसार के दौरान सड़कों पर खुलेआम आगजनी की गई, तोड़फोड़ की गई, महत्वपूर्ण मूर्तियों को नुकसान पहुंचाया गया, वो वाकई शर्मनाक है। वहीं इस विवाद के बाद तृणमूल की ओर से एक वीडियो भी शेयर किया गया, जिसमें भारी संख्या में लोग आगजनी करते दिखे। टी एम सी के इस वीडियो के जारी होने के बाद भाजपा ने भी वीडियो जारी किया, जिसमें तृणमूल पर ही आरोप लगाया जा रहा है। तृणमूल के नेता डेरेक ओब्रायन ने अपने सोशल मीडिया पर बतौर सबूत तीन वीडियो शेयर किए और बीजेपी के कार्यकर्ताओं पर आरोप लगाया। एक वीडियो में बीजेपी का झंडा भी साफ दिख रहा है, जिसमें कुछ लोग भगवा रंग के कपड़ों में हाथ में डंडा लिए गाड़ियों में नुकसान पहुंचा रहे हैं। इन गाड़ियों में आग लगा दी गई, जो सड़क किनारे धू धू कर जल उठे। जारी किए गए दूसरे वीडियो में भी साफ देखा जा सकता है कि उग्र भीड़ सड़क पर खड़े वाहनों को आग के हवाले कर रही है। दावा है कि आगजनी करने वाले कार्यकर्ता बीजेपी के समर्थक हैं। वहीं तीसरे वीडियो में भीड़ का उत्पात साफ दिखाई दिया। दूसरी तरफ बीजेपी के अमित मालवीय ने भी एक वीडियो शेयर किया, जिसमें उन्होंने तृणमूल पर अमित शाह के रोड शो में उपद्रव करने का आरोप लगाया। वहीं दिल्ली में तृणमूल की ओर से भी कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब में एक प्रेस वार्ता की गई, जहां टी एम सी द्वारा उत्पात का वीडियो दिखाया गया। पश्चिम बंगाल में हुए चुनाव प्रचार के दौरान इस जबरदस्त हिंसा को देखते हुए चुनाव रैली और सभाओं पर चुनाव आयोग की तरफ से रोक लगा दी गई है। चुनाव आयोग की तरफ से जारी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये जानकारी दी गई है और ये फैसला आज से प्रभावी होगा, यानी सोलह मई की रात दस बजे से ही चुनाव प्रचार खत्म हो जाएगा। पश्चिम बंगाल के नौ संसदीय क्षेत्रों दमदम, बारासात, बसीरहाट, जयनगर, मथुरापुर, जादवपुर, डायमंड हार्बर, दक्षिण और उत्तरी कोलकाता में कोई भी चुनाव प्रचार आज रात दस बजे के बाद नहीं होगा। बताते चले कि चौदह मई को अमित शाह की रैली कोलकाता के मुख्य केंद्र शहीद मीनार से शुरू होकर धर्मतल्ला क्रॉसिंग से मानिकतल्ला तक जाने वाली थी, लेकिन गंतव्य तक पहुंचने से पहले ही बीजेपी और तृणमूल के कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए और इसी दौरान विद्यासागर की मूर्ति को क्षति पहुंचाई गई। लोकसभा चुनाव के आखिरी चरण से पहले बंगाल में माहौल हिंसक हो गया है। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह ने भी बुधवार सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ममता सरकार पर हमला बोला। इस दौरान शाह ने आरोप लगाया कि ईश्वर चंद्र विद्यासागर की मूर्ति टी एम सी के गुंडों ने उखाड़ी। साथ ही उन्होंने दावा किया कि इस बार के लोकसभा चुनाव में बीजेपी बंगाल में अच्छा प्रदर्शन करने जा रही है और लगभग तेईस सीटें यहां से जीतेगी। News desk, story how Hindi dot com. हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।